भारत के स्टार पहलवान Sakshi malik, विनेश फोगाट, Bajrang Punia पिछले कई महीनों से WFI के अध्यक्ष brij bhushan sharan singh के खिलाफ धरना प्रदर्शन कर रहे थे। वहीं अभी हाल ही में पहलवानों के मुद्दे को उठाकर हरियाणा के कुरुक्षेत्र में खाप महापंचायत का आयोजन किया गया, जिसमें किसान नेता Rakesh tikait ने सरकार और brij bhushan sharan singh के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए ऐलान किया था कि 9 जून को jantar mantar पर बड़ा आंदोलन किया जाएगा।
वो बातचीत से ऐसे मामले को समाधान करें, उनकी गिरफ्तारी हो, और नहीं तो 9 तारीख में इन बच्चों को वहां पे jantar mantar पे बैठाने लेकर जाएंगे। ठीक है जी, ये फैसला हो यार, हम पूरे देश भर में पंचायत करेंगे। होम मिनिस्टर से या उससे इन चीजों में होगा कि सरकार से मिलेंगे।
कहीं ना कहीं खाप में भी सहमति दिख नहीं रही है।
नहीं, सारी सहमति है भाई, सारी सहमति है, खाप में कोई दिक्कत नहीं है। कुछ लोग होते हैं इस तरह के जो है, कुछ लोग होते हैं इस तरह।
लेकिन 9 जून से पहले ही Sakshi malik, विनेश फोगाट, Bajrang Punia अपनी रेलवे की नौकरी पर वापस लौट गए। बता दें कि महिला पहलवान भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष brij bhushan sharan singh के खिलाफ यौन शोषण का आरोप लगाते हुए उनकी गिरफ्तारी की मांग को लेकर jantar mantar पर पिछले कई महीने से धरना प्रदर्शन कर रहे थे, मगर 28 मई को उन्हें वहां से हटा दिया गया, जिसके बाद सभी पहलवानों ने हरिद्वार पहुंचकर मेडल गंगा में प्रवाहित करने का प्लान बनाया। हालांकि वो प्रोग्राम कैंसिल हो गया क्योंकि किसान नेताओं ने समझा बुझाकर पहलवानों को वापस भेज दिया। इसके बाद Rakesh tikait ने पहलवानों के मुद्दे को उठाकर हरियाणा के कुरुक्षेत्र में खाप पंचायत का आयोजन किया, जिसमें किसान नेता Rakesh tikait ने सरकार और बृजभूषण सिंह के खिलाफ हमला बोला, क्योंकि इसी बीच बृजभूषण सिंह ने अपनी अयोध्या वाली रैली रद्द कर दी थी, जिसके बाद tikait ने यह माहौल बना दिया कि खाप पंचायत के डर से बृजभूषण बैकफुट पर आ गए और अपनी रैली रद्द कर दी। tikait ने इस मुद्दे पर बयान देते हुए कहा, हरियाणा से बड़ा मैसेज जाना चाहिए, ऐसे में इन्हें 7 से 10 दिन का समय मिल जाएगा। उसने अपनी अयोध्या की 5 जून वाली रैली रद्द कर दी क्योंकि खाप महापंचायत का दबाव था। हालांकि अब tikait 9 जून को आंदोलन नहीं करेंगे क्योंकि पहलवानों ने खुद को पीछे हटा लिया है, जिसके बाद भारतीय किसान यूनियन के नेताओं ने पहलवानों के समर्थन में 9 जून को jantar mantar पर आयोजित किया जाने वाला कार्यक्रम रद्द कर दिया है। किसान नेता Rakesh tikait ने कहा है, अभी इनकी बातचीत सरकार से और गृह मंत्री से चल रही है। इनके कहने पर हमने 9 जून को jantar mantar पर होने वाला प्रदर्शन स्थगित कर दिया है। पहलवान आने वाले दिनों में आगे जो तारीख देंगे हम उसमें उनका समर्थन जरूर करेंगे। वहीं इससे पहले Sakshi malik ने नौकरी पर वापस जाने को लेकर एक ट्वीट करते हुए कहा, इंसाफ की लड़ाई में हम में से कोई पीछे हटा नहीं, ना हटेगा। सत्याग्रह के साथ रेलवे में अपनी जिम्मेदारी को साथ निभा रही हूं। इंसाफ मिलने तक हमारी लड़ाई जारी है। कृपया कोई गलत खबर ना चलाई जाए। बता दें कि पहलवानों और गृहमंत्री amit shah के बीच एक लंबी बातचीत अभी कुछ दिनों पहले हुई थी, जिसके बाद आंदोलन थोड़ा धीमा पड़ गया और पहलवान नौकरी पर लौट गए। जिसके बाद Bajrang Punia ने भी एक बयान जारी किया और उन्होंने कहा कि अफवाह ना उड़ाई जाए, वो अभी आंदोलन छोड़ नहीं रहे हैं। सुनिए Bajrang Punia ने अपने बयान में क्या कुछ कहा।
सभी देशवासियों को नमस्कार। जैसा कि खिलाड़ियों के बारे में जो अफवाह, जो झूठ फैलाया जा रहा है, मैं उसके खंडन के लिए आप लोगों के बीच में आया हूँ। ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है, ना तो खिलाड़ियों में कोई दरार आई है और ना किसी खिलाड़ी ने कोई केस वापस लिया है। हम सभी एक साथ हैं और मजबूती के साथ लड़ रहे हैं। लेकिन ये झूठ इसलिए फैलाया जा रहा है कि जो हमारे साथ लोग जुड़े हैं पूरे देश से, उनको हम कैसे गुमराह करके अलग अलग कर सकते हैं। जैसे दिल्ली पुलिस ने और एक न्यूज़ एजेंसी है ANI, उन्होंने जो अफवाह फैलाई ट्वीट करके कि कोई पुख्ता सबूत नहीं मिला इसलिए केस को बंद कर रहे हैं, तो वो सिर्फ अफवाहें हैं। उन्होंने वो ट्वीट बाद में डिलीट भी कर दिए। तो आप ऐसी चीज़ों से सावधान रहे, क्योंकि मीडिया हमारे बारे में खूब नेगेटिव दिखा रहा है कि भाई खिलाड़ी वापस चले गए हैं, इन खिलाड़ियों ने जॉब ज्वाइन कर लिया है या कुछ कर लिया है। ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर हमारे इस आंदोलन के बीच में अगर जॉब कोई बाधा डालेगी तो हम जॉब छोड़ने के लिए भी तैयार हैं, क्योंकि हमने अपना सब कुछ दाव पे लगा के हम ये लड़ाई लड़ रहे हैं, क्योंकि ये लड़ाई बहन बेटियों की इज्जत और मान सम्मान की लड़ाई है। तो हम देश की बेटियों को जब तक न्याय नहीं मिल जाता तब तक इस लड़ाई में लड़ते रहेंगे। नमस्कार।